हेलो फ्रेंड्स, आप सबों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में अभी हम बात करेंगे पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में एक और इम्पोर्टेंट पहाड़ी है जिसका नाम है अन्नामलाई पहाड़ी। तो इसके बारे में जो जुड़ी जानकारियां हैं इसको हम अभी देखेंगे और समझेंगे। यहाँ से भी क्वेश्चन लगातार क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं, तो आपको पूरी जानकारी को देखना है। इससे पहले पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में गुजरात से लेकर के नीलगिरी पहाड़ी तक की जितनी भी सारी इंपॉर्टेंट पहाड़ियाँ थी, जो इंपॉर्टेंट जानकारियाँ थी, वो सब सारी जानकारियाँ मैंने आपको वीडियो में बताया हुआ है। तो आप लोग playlist में जा करके सारे वीडियो को देख सकते हैं, वहाँ से जितनी भी जानकारियाँ हैं आप लोग अच्छी तरीके से याद कर लें। और जो चैनल में नया है वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस और अपडेट्स आपको मिलते रहें। चलिए हम लोग इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अन्नामलाई पहाड़ी के बारे में क्या है जानकारी। तो दोस्तों, अन्नामलाई पहाड़ी, तो इसका विस्तार है केरल और तमिलनाडु राज्य में है। दोस्तों, इसका जो विस्तार है वह केरल और तमिलनाडु दो राज्यों में विस्तार है, लेकिन नीलगिरी पहाड़ी जो था उसका विस्तार तीन राज्यों में था, वो मैंने आपको बताया हुआ था। इस अन्नामलाई पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी जिसका नाम है अन्नामुदी या अनैमुदी, और यह जो अनैमुदी है वह केरल राज्य की ओर इसका विस्तार है। तो आपको यह ध्यान रखना है कि केरल और तमिलनाडु में तो पहाड़ी का विस्तार है, लेकिन सबसे ऊंची चोटी जो है उसका विस्तार है केरल की तरफ, तो यह आपको याद रखना है। और इसकी जो ऊंचाई है वह है दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर, यानी कि 2695 मीटर। और यह जो है दोदाबेटा से पहले इसका नंबर है, यानी कि यह दोदाबेटा को सेकेंड नंबर में रखता है, अन्नामुदी पहला नंबर पर है। तो यह है अन्नामुदी या अन्नैमुदी चोटी पश्चिमी घाट पर्वत और दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि नीलगिरी पहाड़ी में जो सबसे ऊंची चोटी है डोडा बेटा या दोदा बेटा, जिसकी ऊंचाई है दो हज़ार छह सौ सैंतीस मीटर, यह दूसरे नंबर की पहाड़ी थी पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में और दक्षिण भारत की दूसरी थी। लेकिन यहाँ पर जो अन्नामुदी है या अनाईमुदी है वह दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी या पश्चिमी घाट पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है, यह ध्यान रखना है। और इसकी जो ऊंचाई है वह है दो हज़ार छह सौ पंचानवे मीटर। मैंने आपको यहाँ पर मैप में दिखाने की कोशिश किया हूँ, आप लोग शायद मैप में देख रहे होंगे। एराबिकुलम राष्ट्रीय उद्यान, चिन्नार वन्यजीव अभ्यारण्य, इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य, पराम्बिकुलम वन्यजीव अभ्यारण्य, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व अन्नामलाई पहाड़ी पर स्थित हैं। तो दोस्तों, ये जो अन्नामलाई पहाड़ी है यहाँ पर इतने सारे राष्ट्रीय उद्यान और वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, जिसमें से है एराबिकुलम राष्ट्रीय उद्यान, चिन्नार वन्यजीव अभ्यारण्य, इंदिरा गांधी वन्यजीव अभ्यारण्य, पराम्बिकुलम वन्यजीव अभ्यारण्य और अन्नामलाई टाइगर रिजर्व भी इसी पहाड़ी पर स्थित हैं। तो अगर आपको क्वेश्चन पूछता है कि अन्नामलाई पहाड़ी पर कौन-कौन से टाइगर रिजर्व हैं या वन्यजीव अभ्यारण्य हैं, तो उसमें सबसे इम्पोर्टेंट है अन्नामलाई या अन्नामलाई टाइगर रिजर्व, यह आपको अच्छे से याद रखना है।
इसके बाद है अन्नामलाई पहाड़ी को ही एलीफेंट हिल्स या हाथी पहाड़ी या एलिफेंट पहाड़ी कहा जाता है। यह आपको ध्यान रखना है, अच्छे तरीके से याद भी कर लेना है। अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि एलिफेंट पहाड़ी निम्न में से किस पहाड़ी को कहा जाता है या एलीफेंट हिल्स किसको कहा जाता है और ऑप्शन दिया हुआ रहेगा तो आप इसमें से आंसर करेंगे अन्नामलाई पहाड़ी को ही। तो यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो यह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो अन्नामलाई पहाड़ी को ही एलीफेंट हिल्स या हाथी पहाड़ी या एलिफेंट पहाड़ी कहा जाता है। और उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि यह जो है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है या पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला की भी सबसे ऊंची चोटी है और इसका जो विस्तार है वह केरल राज्य में है। जो चोटी है उसका विस्तार है केरल राज्य में, लेकिन अगर पहाड़ी के विस्तार कहते हैं तो वह है केरल और तमिलनाडु राज्य में है। तो आपको इतनी सारी जानकारियों को इस अन्नामलाई पहाड़ी के बारे में याद रखना है, याद कर लेना है। नेक्स्ट पहाड़ी है हमारा कार्डमम पहाड़ी या इलायची पहाड़ी। तो इसके बारे में देखते हैं। तो कार्डमम पहाड़ी का विस्तार केरल और तमिलनाडु राज्य में है। तो इसका जो विस्तार हुआ है इन दो राज्यों में स्थित है, केरल और तमिलनाडु में। यह भारत की सबसे दक्षिणी पहाड़ी है और पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला का अंतिम विस्तार है। तो दोस्तों यह जो है हमारा पहाड़ी कार्डमम या इलायची पहाड़ी, यह दक्षिण सबसे भाग, दक्षिणी भाग है, यानी पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला का सबसे अंतिम विस्तार है या भारत की सबसे दक्षिणी पहाड़ी है। अगर पूरे भारतवर्ष में देखेंगे तो उसमें भी सबसे दक्षिण वाला पहाड़ी है ये हमारा कार्डमम या इलायची पहाड़ी। तो यह पहाड़ी इलायची के लिए प्रसिद्ध है। तो दोस्तों यह जो हमारा कार्डमम या इलायची पहाड़ी है वह इलायची के लिए फेमस है, जो कि एक मसाला भी है, हम कह सकते हैं इसको। तो यह इलायची के लिए प्रसिद्ध है। इलायची फसल का उत्पादन यहाँ बहुत ज़्यादा होता है और इलायची को ही कार्डमम कहा जाता है। तो दोस्तों इलायची को ही कार्डमम कहा जाता है और यहाँ इस पहाड़ी पर सबसे ज़्यादा इलायची का उत्पादन भी होता है। इसी कारण से इस पहाड़ी का नाम ही दे दिया गया है कार्डमम पहाड़ी या इलायची पहाड़ी। तो आपको ये ध्यान रखना है कार्डमम पहाड़ी। अगला है हमारा नागरकोपल पहाड़ी। दोस्तों यह भी पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में ही है, लेकिन यह पहाड़ी कार्डमम पहाड़ी का ही दक्षिणी हिस्सा या दक्षिणी भाग है। ये आपको याद रखना है कि नागरकोपल पहाड़ी जो है वह कार्डमम पहाड़ी या इलायची पहाड़ी का ही सबसे दक्षिणी वाला या सबसे नीचे वाला हिस्सा को ही हम लोग नागरकोपल पहाड़ी कहते हैं। तो यह हो गया हमारा कार्डमम या इलायची पहाड़ी, आपको इतना याद रखना है। अब हम लोग देखेंगे पालनी हिल्स के बारे में, जो इसका जो विस्तार है वह किस प्रकार से है, तो वह इस प्रकार से है। यहाँ पर है हमारा पालनी हिल्स और ये तो हमारा रह गया था कार्डमम हिल्स, और यहाँ पे जो था वह था हमारा अन्नामलाई और उसके ऊपर में था हमारा नीलगिरी पहाड़ी। तो इधर में अब जो है हमारा पालनी हिल्स, तो इसको अभी हम देखते हैं और इस प्रकार से हमारा खत्म भी हो जाएगा ये पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला। अब बात करते हैं पालनी हिल्स के बारे में। मैप में भी आप लोग देख रहे हैं इसका जो विस्तार किस प्रकार से है, तो इसके बारे में जानकारी क्या है, तो पालनी हिल्स का विस्तार तमिलनाडु राज्य में है। दोस्तों अगर आप लोग मैप में देखेंगे तो यह जो है पालनी हिल्स या पालनी पहाड़ी, वह तमिलनाडु राज्य में इसका विस्तार, यानी कि तमिलनाडु राज्य की ओर इसका फैलाव है। यह पहाड़ी पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला का पूर्व की ओर विस्तार है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि यह जो है पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला, तो इसी का थोड़ा सा भाग पूर्व की ओर चला गया है, तो इसी पर है हमारा स्थित पालनी हिल्स। तो यह है कि यह पहाड़ी पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला का पूर्व की ओर विस्तार है, आपको यह याद रखना है। प्रसिद्ध पर्यटन स्थल कोडाइकनाल या कोडैकनाल हिल स्टेशन पालनी पहाड़ी पर ही स्थित है। दोस्तों प्रसिद्ध हिल स्टेशन है दक्षिण भारत में या भारत का ही कह सकते हैं। तो इसमें जो है कोडाइकनाल हिल स्टेशन, यह जो है पालनी हिल्स या पालनी पहाड़ी पर ही स्थित है। आपको यह याद रखना है। क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कोडाइकनाल प्रसिद्ध पर्यटन स्थल निम्न में से किस पहाड़ी पर स्थित है, तो आप इसका उत्तर करेंगे पालनी हिल्स। अगर आप लोगों को मौका मिलता है दक्षिण भारत घूमने के लिए, या फिर आप लोग दक्षिण भारत के हैं, तो आप ऐसे ऐसे पर्यटन स्थलों में घूम सकते हैं और सीखने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो आपको ये सब घूम सकते हैं। तो आपको यहाँ याद रखना है कि कोडाइकनाल या कोडैकनाल हिल स्टेशन पालनी पहाड़ी पर ही स्थित है। तो यह भी हमारा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसका विस्तार इस प्रकार से है। आपको मैंने शुरू से इसका जो पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला का जो विस्तार बता रहा था उसमें पूरी चीज़ें अच्छे तरीके से बताया हुआ है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने देखा कि पश्चिमी घाट पर्वत श्रृंखला में जो जो पहाड़ियाँ थी, जो जो चोटियाँ थी, उसमें सारे इंपॉर्टेंट चीज़ों को देखा था। बारदा पहाड़ी, गिर पहाड़ी, सातमाला श्रेणी, कलसुबाई चोटी, महाबलेश्वर चोटी, कुद्रेमुख, बाबा बुदन, नीलगिरी, अन्नामलाई, इस प्रकार के हम लोग सारे पहाड़ियों को देख लिया था। उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को यह सारी वीडियोस अच्छी लगी होगी, जानकारी अच्छी लगी होगी। तो अगर आप लोग चैनल में नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशंस और अपडेट आपको मिलती रहें। तो दोस्तों यहाँ पर जितनी भी जानकारी हैं आप उसको याद कर लेंगे तो यहाँ से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपके द्वारा एक भी प्रश्न छूटे नहीं जाएंगे। Thank you दोस्तों।